Number of nine digits is, ये एक नंबर दिया हुआ है, the number is divisible by 72, then the value of four x minus three y is what. ये x और ये y मुझे ढूंढना है, वो मुझे जैसे ही मिल जाते हैं मैं इसमें सब्सटीट्यूट करूँगा और मैं उसका आंसर यहाँ से ढूंढ लूँगा। सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसमें एक नंबर है जो 72 से डिवाइड हो रहा है। वो 72 का एकदम से ध्यान आते ही मुझे ऐसे दो फैक्टर याद आते हैं, जैसे 8 और 9। ये दोनों फैक्टर जो हैं 8 और 9, ये लकीली आपस में को प्राइम्स हैं। ये मेरे को सीधा माइंड में आया 72 का दो फैक्टर 8 और 9, 8 और 9 72 मुझे काफ़ी देर से याद है। 8 और 9 का जो आपस में ये दोनों फैक्टर हैं ये को प्राइम्स हैं। को प्राइम का मतलब होता है कि 8 और 9 में कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं है। अभी 8 में क्या फैक्टर बनते हैं एग्जाम्पल के लिए चेक कर लें। 8 के फैक्टर बनेंगे 2 2 2 और 9 के फैक्टर बनेंगे 3 3 3। दिखने में ही आ रहा है कि 3 3 और 2 2 में कुछ कॉमन नहीं है, तो ये दोनों के दोनों फैक्टर जो हैं ये को प्राइम्स हैं आपस में। और अगर कोई नंबर 72 से डिवाइड हो रहा है और 72 के आगे दो फैक्टर हैं 8 और 9, तो ये नंबर 8 से भी डिवाइड होगा और 9 से भी डिवाइड होगा। ये एक नंबर्स की प्रॉपर्टी होती है जो आप क्लास 6 की एनसीईआरटी की बुक में जाके पढ़ सकते हैं। मैं दोबारा से एक बार रिपीट कर दूं, अगर एक नंबर है वो 8 इंटू नाइन दोनों से इनके प्रोडक्ट से डिवाइड हो रहा है, यानी कि 8 और 9 को प्राइम्स हैं, इनसे डिवाइड हो रहा है, तो वो 8 से भी डिवाइड होगा और 9 से भी डिवाइड होगा। This is a basic property of numbers. तो अब इससे मेरी जो प्रॉब्लम है वो सिंप्लीफाई हो गई कि ये जो नंबर है ये 8 से भी डिवाइड होगा और ये 9 से भी डिवाइड होगा। तो मेरे पास दो हिंट हैं, तो पहले 8 की डिविजिबिलिटी के रूल को चेक कर लेते हैं। अब 8 की डिविजिबिलिटी का रूल क्या बताता है कि अगर कोई लंबा बड़ा नंबर 8 से डिवाइड होता है तो शर्तिया बात है कि उसके लास्ट 3 जो डिजिट मिला के जो नंबर बनेगा वो 8 से डिवाइड होगा ही होगा। मतलब कि अगर किसी नंबर के लास्ट 3 डिजिट्स 8 से डिवाइड होते हैं तो वो पूरा का पूरा नंबर 8 से डिवाइड होगा। तो इस वाले केस में let us have a look at it. इसके जो आपके लास्ट 3 नंबर हैं 7 8 वाई, ये 8 से डिवाइड होना ही पड़ेगा। लीजिए 8 9 72, 6 बचा वाई। वाई क्या होना चाहिए, सीधा 4, तभी ये 8 8 64 बन जाएगा। इसका मतलब हुआ कि y is equal to 4 एक चीज़ मुझे मिल गई। अब अगर y 4 है तो नंबर क्या बना, एट फोर ये बन गया नंबर। अब ये नंबर जो है नाइन से भी डिवाइड होना है, सेवेंटी टू के दो पार्ट्स एट और नाइन मैंने बताए हैं। ये नंबर नाइन से भी डिवाइड होगा तो अगर इन सब का सम नौ से डिवाइड होगा, सबका सम निकाल लीजिए, नौ आठ सतारह पाँच बाईस, तीन पच्चीस छः इकतीस अठतीस चौंसठ। मेरी कैलकुलेशन बड़ी गड़बड़ है। दोबारा आठ चार बारह सात उन्नीस छः पच्चीस तीन अट्ठाईस तैंतीस इकतालीस पचास, ये पचास प्लस एक्स बना। ये पचास प्लस एक्स जो है ये नौ से डिवाइड कब होगा, ट्राई कर लेते हैं। एक्स को वन फिफ्टी वन नहीं, टू फिफ्टी टू नहीं, थ्री फिफ्टी थ्री नहीं, फोर फिफ्टी फोर यस। इसका मतलब y is equal to x is equal to four होना चाहिए। तो y भी फोर और x भी फोर। तो यहाँ आप एंटर करिए four into four minus three into four, ये आपका सोलह माइनस बारह चार, ये आपका करेक्ट आंसर है। ये इस तरह से क्वेश्चन निकालना था। इस क्वेश्चन में जो बेसिक ट्रिक था वो यही था कि एक नंबर अगर किसी नंबर से डिवाइड होता है और उस नंबर के दो फैक्टर्स ऐसे हैं जो को प्राइम्स हैं तो वो उन दो फैक्टर्स से भी डिवाइड ज़रूर होता होगा। ये इस क्वेश्चन का सेंट्रल आइडिया था। Thank you.